Hello students, welcome to Krishna classes. तो आज हम स्टडी करेंगे Biology के बारे में। साइंस का एक पार्ट है बेसिकली Biology, उस Biology के बारे में स्टडी करेंगे। Biology में क्या कुछ होता है, कैसे इसको स्टडी किया जाता है, उसके बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले जैसे देखिएगा आप, साइंस होता क्या एक्चुअल में। साइंस साइंस बेसिकली विज्ञान है। अब हम थोड़ा सा एक बार इस साइंस को बेसिकली देख लेते हैं भी साइंस एक्चुअल में क्या चीज़ है, ठीक है। तो सबसे पहले जो साइंस है, जैसे आप कंप्यूटर के बारे में स्टडी करते हो, कंप्यूटर है, कंप्यूटर का फुल फॉर्म क्या होता है, सी का मतलब क्या है, ओ का मतलब क्या है, एम का मतलब क्या है, इस तरीके से। सेम इसी तरीके से जो साइंस है, इस साइंस का फुल फॉर्म क्या होता है ये समझिएगा। यहाँ पर जो एस है, इसका तो बनता है सिस्टमेटिक, सिस्टमेटिक एंड सी का बनेगा comprehensive, comprehensive, systematic and comprehensive. I का बनेगा इन्वेस्टिगेशन, इन्वेस्टिगेशन एंड ई का बनेगा एक्सप्लोरेशन, एक्सप्लोरेशन ऑफ एन का बनेगा नेचर, नेचर यानी प्रकृति, नेचर। सी का बनेगा कोज एंड इट्स, ई का बनेगा इफेक्ट। तो बेसिकली ये साइंस का फुल फॉर्म है। जैसे हम कंप्यूटर का फुल फॉर्म या बाकी किसी भी चीज़ का फुल फॉर्म पढ़ते हैं, बेसिकली कोई भी सब्जेक्ट को स्टार्ट करने से पहले उसके बारे में थोड़ा ब्रीफ आइडिया लेना कंपलसरी है। तो हमने देखा भी साइंस जो है, साइंस का फुल फॉर्म क्या होता है, एस का बनेगा सिस्टमेटिक, सी का बनेगा कॉम्प्रिहेंसिव, आई का बनेगा इन्वेस्टिगेशन, ई का बनेगा एक्सप्लोरेशन ऑफ, एन का बनेगा नेचर यानी प्रकृति, सी का बनेगा कोज यानी उसके कारण, और ई का बनेगा इफेक्ट, ठीक है। तो ये साइंस का बेसिकली फुल फॉर्म है, systematic and comprehensive investigation and exploration of nature's cause and its effect, ठीक है। उसके बाद में हम दो चीज़ें बेसिकली कवर करेंगे। <clears throat> संसार के अंदर जो भी चीज़ें उनको हम बेसिकली दो पार्ट के अंदर डिवाइड करते हैं। एक तो होता है सजीव, सजीव यानी लिविंग, और एक होता है निर्जीव, निर्जीव यानी ये होता है नॉन लिविंग, ठीक है। दो चीज़ों में हमने संसार की सभी चीज़ों को डिवाइड किया है, सजीव में यानी लिविंग के अंदर और निर्जीव के अंदर यानी नॉन लिविंग के अंदर, ठीक है। इन दोनों के अंदर डिफरेंस क्या होता है देखिएगा, हम बेसिकली कवर करेंगे सजीव और निर्जीव में फ़र्क क्या होता है। इसका एक बार ब्रीफ आइडिया लेके चलना है। सजीव तो वो होगा जिस भी चीज़ के अंदर जीवन पाया जाता है, लाइफ होता है जिसके अंदर किसी भी प्रकार से हो, यानी जिसके अंदर जीवन होता है वो तो सजीव होगा, और जिसके अंदर जीवन नहीं पाया जाता, किसी प्रकार का कोई जीवन नहीं है, वो निर्जीव होता है, ठीक है।
देखिएगा, छोटी क्लासों में हम डेफिनेशन पढ़ते हैं भी जो जीव सांस लेता है वो सजीव होता है, जो सांस नहीं लेता वो निर्जीव होता है, ठीक है। लेकिन ये पुरानी डेफिनेशन है, इसके यानी सांस लेने के ऊपर हम ये नहीं बता सकते भी ये सजीव है निर्जीव है, ठीक है। काफ़ी चीज़ें ऐसी है जैसे स्पॉन्ज है, सांस नहीं लेता फिर भी जिंदा रहता है, काफ़ी चीज़ें ऐसी है। तो हम एक बार उन चीज़ों को थोड़ा साइड में रखेंगे, बाद में डीप स्टडी करेंगे उनके बारे में। एक बार हमें ये ध्यान में रखना है सजीव और निर्जीव का जो मुख्य डिफरेंस है, केवल इसी बात को लेके चलोगे, जिस चीज़ के अंदर जीवन पाया जाता है यानी जिसके अंदर लाइफ होता है वो तो सजीव होगा, और जिसके अंदर जीवन नहीं पाया जाता उसको हम बोलते हैं निर्जीव, ठीक है। तो सजीव और निर्जीव। अभी बेसिकली हम ये जो साइंस है, इस साइंस की मुख्य रूप से तीन ब्रांचेज हैं, तीन शाखाएं हैं। एक तो होता है फिजिक्स, ठीक है, फिजिक्स, फिजिक्स यानी भौतिक विज्ञान, फिजिक्स यानी भौतिक विज्ञान। दूसरा होता है केमिस्ट्री, केमिस्ट्री यानी होता है आपका रसायन विज्ञान। फिजिक्स यानी भौतिक विज्ञान है, केमिस्ट्री यानी रसायन विज्ञान। और तीसरा जो इसका ब्रांच है वो होता है Biology, जिसके बारे में हम स्टडी करेंगे। Biology यानी जीव विज्ञान, ठीक है। तो साइंस की मुख्य रूप से तीन ब्रांचेज है, एक फिजिक्स है, दूसरा केमिस्ट्री और तीसरा है Biology. इन तीनों के अंदर डिफरेंस क्या होता है, किस चीज़ में हम किसके बारे में स्टडी करेंगे, ठीक है। तो संसार के अंदर हमने दो प्रकार की चीज़ें पढ़ी, एक तो सजीव पढ़ा और दूसरा पढ़ा हमने निर्जीव। सजीव और निर्जीव दो टाइप की चीज़ें हैं। अब संसार के अंदर जितनी भी सजीव चीज़ें हैं यानी जिनके अंदर जीवन पाया जाता है उनको तो हम स्टडी करेंगे Biology के अंदर, ठीक है। यानी Biology में यानी जीव विज्ञान में संसार के सभी सजीवों का अध्ययन किया जाता है, यानी study of all living organism biology के अंदर होगा। और संसार के अंदर जितनी भी निर्जीव चीज़ें हैं यानी जितनी भी नॉन लिविंग चीज़ें हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे केमिस्ट्री के अंदर और फिजिक्स के अंदर, ठीक है। तो ये बेसिकली दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है। साइंस का हमने पढ़ा, साइंस का फुल फॉर्म क्या होता है। उसके बाद में हमने संसार के अंदर जितनी भी चीज़ें थी उनको दो कैटेगरी में डिवाइड कर दिया, सजीव के अंदर और निर्जीव के अंदर, ठीक है। उसके बाद में हमने देखा इस साइंस को कुल हमने तीन पार्ट में डिवाइड किया, तीन ब्रांचें बनाई इसकी, फिजिक्स यानी भौतिक विज्ञान, केमिस्ट्री यानी रसायन विज्ञान और Biology यानी जीव विज्ञान, ठीक है। उसके बाद में हमने देखा संसार के अंदर जितनी भी सजीव चीज़ें हैं यानी जिनके अंदर जीवन पाया जाता है उनको तो हम स्टडी करते हैं Biology के अंदर यानी जीव विज्ञान में, यानी Biology में संसार की सभी जीवित चीज़ों का अध्ययन किया जाता है। और जो निर्जीव चीज़ें हैं जितनी भी उनका अध्ययन करेंगे फिजिक्स में और केमिस्ट्री में, ठीक है। तो Biology यानी सजीवों का अध्ययन और फिजिक्स और केमिस्ट्री के अंदर बाकी जो भी चीज़ें बचेगी उनका अध्ययन करेंगे, ठीक है। दूसरा, इस फिजिक्स में और केमिस्ट्री में बेसिकली डिफरेंस क्या होता है, तो पहला पॉइंट तो यह है, फिजिक्स में जितने भी संसार के अंदर यंत्र हैं, जितनी भी मशीनरी है, जितने भी इंस्ट्रूमेंट हैं, उन सभी का स्टडी करते हैं फिजिक्स के अंदर। दूसरा, संसार के अंदर कोई भी ऐसी चीज़ जिसको हम या तो देख ना सकें या जिसको हम पकड़ ना सकें। जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिएगा लाइट होती है, लाइट, लाइट को सिर्फ हम देख सकते हैं, उसको हम पकड़ नहीं सकते। तो जिस चीज़ को या तो देखा ना जा सके या फिर पकड़ ना जा सके उसको हम फिजिक्स में पढ़ेंगे। जैसे लाइट है, लाइट को देख सकते हैं लेकिन पकड़ नहीं सकते, यानी लाइट की स्टडी करेंगे फिजिक्स के अंदर। दूसरा, जैसे फॉर एग्जांपल आवाज़ होती है, साउंड, ध्वनि, ध्वनि को हम केवल सुन सकते हैं, ध्वनि को ना तो देख सकते और ना ही ध्वनि को हम पकड़ सकते। इसी तरीके से ध्वनि को ना देखा जा सकता ना पकड़ा जा सकता, इसीलिए ध्वनि का यानी साउंड का स्टडी भी किस में करेंगे, फिजिक्स में। बाकी जितने भी यंत्र हैं, जैसे माइक्रोस्कोप है या कोई टेलीविज़न है, कोई कंप्यूटर है, इस टाइप की जो भी चीज़ें हैं उन सभी का स्टडी करते हैं फिजिक्स में। ये जो केमिस्ट्री है, रसायन विज्ञान, रसायन विज्ञान basically chemistry organic inorganic higher study में हम देखेंगे इन चीज़ों को। केमिस्ट्री के अंदर हम पढ़ेंगे संसार के अंदर जितने भी केमिकल टाइप की चीज़ें हैं, चाहे वो बेसिकली कोई भी हो, जैसे पानी है, उसके बाद में कोई भी एसिड होता है, अम्ल होता है, अक्षार होता है, इस टाइप की जो भी बहुत सारे केमिकल है, लाखों की संख्या में केमिकल होंगे, तो उन सभी चीज़ों का अध्ययन करेंगे केमिस्ट्री के अंदर। तो बेसिकली यहाँ से जो ब्रीफ आइडिया हमारे पास आता है उसमें हम ये देखते हैं, साइंस का मतलब है संसार के अंदर जितनी भी चीज़ें हैं उनकी स्टडी हम साइंस के अंदर करेंगे। साइंस के अंदर हम बेसिकली तीन ब्रांचें बनाई हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री और Biology. फिजिक्स में हम पढ़ेंगे संसार की निर्जीव वस्तुएं जिसके अंदर मुख्य रूप से यंत्र शामिल होंगे या काफ़ी टाइप की मशीनरियाँ शामिल होंगी, उनको हम फिजिक्स में पढ़ेंगे। या कोई भी ऐसी चीज़ जिसको या तो देख ना सकें या जिसको हम पकड़ ना सकें, उनको हम पढ़ेंगे फिजिक्स के अंदर। केमिस्ट्री के अंदर हम पढ़ेंगे संसार के अंदर जितने भी केमिकल हैं, जितने भी रसायन रासायनिक पदार्थ होते हैं, जैसे पानी है, कोई अम्ल है, कोई नमक है, इस टाइप की जो भी चीज़ें हैं, उन सभी चीज़ों को हम पढ़ते हैं केमिस्ट्री के अंदर। तीसरा, ये जो Biology है जिसको हम स्टडी करेंगे, इस Biology में हम पढ़ेंगे संसार के अंदर जितनी भी जीवित चीज़ें हैं, जैसे फॉर एग्जांपल कोई पेड़ पौधा है, कोई पशु पक्षी है या मनुष्य है, यानी जिन जिन के अंदर जीवन पाया जाता है उन सभी की स्टडी हम करते हैं Biology के अंदर, जीव विज्ञान में, ठीक है। तो ये कंप्लीट बेसिक है। अभी साइंस एक्चुअल में होता क्या है, साइंस यानी systematic and comprehensive investigation and exploration of nature's cause and its effect, ये साइंस का फुल फॉर्म। उसके बाद में साइंस की हमने तीन ब्रांचें बनाई और तीन ब्रांचों में हमने पढ़ा भी किस चीज़ के अंदर हम किसका स्टडी करेंगे, ठीक है। उसके बाद में हम थोड़ा सा और आगे चलेंगे, जैसे हमें अगर देखना हो, अब हम देखेंगे जैसे बेसिकली Biology के बारे में, ठीक है। Biology, Biology. Biology यानी जीव विज्ञान, जो हमारा सब्जेक्ट है जिसके बारे में हम स्टडी करेंगे, Biology यानी जीव विज्ञान, ठीक है। एक बात हमने कवर की थी, इस Biology में हम पढ़ते किसके बारे में? Biology में हम पढ़ते हैं संसार की सभी सजीव चीज़ों के बारे में, यानी सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म के बारे में हम पढ़ेंगे Biology के अंदर। सजीव का हमने पढ़ लिया, कोई भी ऐसी चीज़ जिसके अंदर जीवन पाया जाता है उसको हम मानते हैं सजीव, ठीक है। सभी सजीवों का अध्ययन करते हैं Biology में। अब Biology के बारे में एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, ये जो Biology शब्द है, ये Biology शब्द बना कैसे था, ठीक है, कैसे बना था और किस वैज्ञानिक ने इस शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया था, ठीक है। एक बात समझिएगा इसमें, इसके अंदर ये जो बायो है, इस बायो का मतलब होता है सजीव प्राणी, ठीक है, चाहे वो पेड़ पौधा हो चाहे जीव जंतु हो, ठीक है। और जो लॉजी है, इस लॉजी शब्द हम लगाते हैं अध्ययन करने के लिए, स्टडी, स्टडी ऑफ, ठीक है, सजीव यानी लिविंग। तो बायो का तो मतलब होता है सजीव यानी लिविंग, और लॉजी का मतलब होता है किसी भी चीज़ का अध्ययन करना यानी स्टडी करना, ठीक है। यानी सजीव प्राणियों का अध्ययन करना, ये क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है आपका Biology यानी जीव विज्ञान। तो बायो का मतलब जीवित प्राणी से होता है और लॉजी का मतलब होता है स्टडी करना, अध्ययन करना। तो सजीव प्राणियों का अध्ययन करना ये आपका कहलाएगा Biology, ठीक है। दूसरा पॉइंट, ये जो Biology शब्द है, इस Biology शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? तो दो वैज्ञानिक थे, एक तो था लेमार्क, एक वैज्ञानिक था लेमार्क और एक वैज्ञानिक था ट्रेविरेनस। ट्रेविरेनस, ये दो वैज्ञानिक थे लेमार्क और ट्रेविरेनस। इन दोनों वैज्ञानिकों के द्वारा Biology शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया गया था और सबसे पहले Biology शब्द का प्रयोग किया गया था 1801 के अंदर, ठीक है। तो Biology का मतलब होता है स्टडी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म, सजीव प्राणियों का अध्ययन करना Biology कहलाता है। Biology शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया था लेमार्क और ट्रेविरेनस नामक वैज्ञानिकों ने और इस शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया गया था 1801 के अंदर, ठीक है। उसके बाद में दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, जैसे हम अलग अलग चीज़ों के फादर पढ़ते हैं, अभी पिता, जैसे हम father of history, father of geography, इस तरीके से पढ़ते हैं। सेम यहाँ पर फादर ऑफ Biology, जीव विज्ञान का जनक किसको कहा जाता है, ठीक है। तो फादर ऑफ Biology है अरस्तु। फादर ऑफ Biology किसको कहा जाता है? अरस्तु को, एरिस्टोटल, ठीक है। तो जीव विज्ञान का जनक किसको कहा जाता है? तो जीव विज्ञान का जनक अरस्तु को कहा जाता है, एरिस्टोटल, ठीक है। तो ये Biology का थोड़ा बेसिक है, सजीव प्राणियों का अध्ययन करना यानी study of living is called biology. इस Biology शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया था लेमार्क और ट्रेविरेनस ने और Biology शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया गया था 1801 के अंदर। दूसरा, फादर ऑफ Biology यानी जीव विज्ञान का जनक किसको कहा जाता है? तो जीव विज्ञान का जनक कहा जाता है अरस्तु को यानी एरिस्टोटल को, ठीक है। ये Biology का बेसिक है, Biology क्या है, Biology शब्द का मतलब क्या होता है, Biology शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसके द्वारा किया गया था और कब किया गया था, और लास्ट पॉइंट था फादर ऑफ Biology यानी जीव विज्ञान का जनक किसको कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ तक ये Biology का बेसिक पॉइंट क्लियर है। उसके बाद में देखिएगा, उसके बाद में जैसे हमने एक चीज़ कवर की थी भी जो Biology है उस Biology के अंदर हम पढ़ते हैं संसार की सभी सजीव चीज़ों के बारे में, यानी संसार की सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म के बारे में। अब ये जो सजीव हैं इनके अंदर हम दो कैटेगरी में इनको डिवाइड करेंगे। एक तो होता है सजीव के अंदर पेड़ पौधा, यानी जो जितने भी प्लांट्स है वो, ठीक है, पेड़ पौधे, और दूसरे होते हैं जीव जंतु, यानी प्लांट्स एंड लिविंग ऑर्गेनिज्म, ठीक है। तो दो चीज़ों में इनको हमने डिवाइड किया, एक तो होता है प्लांट यानी पेड़ पौधे और दूसरा होता है लिविंग ऑर्गेनिज्म यानी जीव जंतु। दो कैटेगरी में इसको डिवाइड किया। संसार के अंदर जितने भी सजीव है यानी जिनके अंदर जीवन पाया जाता है उसको हमने दो भागों में बांट लिया। एक भाग में हम पढ़ेंगे संसार के सभी पेड़ पौधों के बारे में और दूसरे भाग में, दूसरे पार्ट में हम पढ़ेंगे संसार के सभी जीव जंतुओं के बारे में, ठीक है। इससे पहले थोड़ा सा एक हम एक चीज़ समझ लेते हैं। संसार के अंदर ये जितने भी पेड़ पौधे हैं या जितने भी जीव जंतु हैं, पहला पॉइंट आपको ये ध्यान में रखना है, जैसे हमने पढ़ा था सजीव प्राणियों का अध्ययन किस में किया जाता है, तो ये किया जाता है Biology के अंदर, ठीक है। या सजीव प्राणियों का अध्ययन यानी स्टडी ऑफ लिविंग क्या कहलाता है, तो ये Biology कहलाता है। जिस तरीके से सजीवों का अध्ययन Biology कहलाता है, उसी तरीके से पेड़ पौधों का अध्ययन हम करेंगे बोटनी के अंदर, ठीक है। बोटनी, बोटनी यानी वनस्पति विज्ञान, ठीक है, बोटनी यानी वनस्पति विज्ञान। और जितने भी जीव जंतु हैं इनके बारे में अध्ययन करेंगे हम जूलॉजी के अंदर। जूलॉजी यानी जंतु विज्ञान, ठीक है। तो इसको हमने दो चीज़ों में डिवाइड किया था। संसार के सभी सजीव चीज़ें हैं उनका अध्ययन करते हैं Biology में यानी जीव विज्ञान में। उन सजीवों को हमने दो भागों में बांट लिया, एक में हम पेड़ पौधों के बारे में स्टडी करते हैं और दूसरे में हम स्टडी करते हैं जीव जंतुओं के बारे में, ठीक है। उसके बाद में जिस तरीके से हम सजीवों का अध्ययन करते हैं Biology में, उसी तरीके से पेड़ पौधों का अध्ययन करेंगे बोटनी के अंदर यानी वनस्पति विज्ञान में। यानी पेड़ पौधों का अध्ययन किया जाएगा वनस्पति विज्ञान में, उसी तरीके से जीव जंतुओं का अध्ययन करेंगे जूलॉजी यानी जंतु विज्ञान में, ठीक है। तो सजीवों का अध्ययन Biology में, पेड़ पौधों का अध्ययन बोटनी यानी वनस्पति विज्ञान में, और जीव जंतुओं का अध्ययन जूलॉजी यानी जंतु विज्ञान के अंदर किया जाता है। क्लियर यहाँ तक। उसके बाद में संसार में जितने भी पेड़ पौधे हैं, ठीक है, संसार में पेड़ पौधों की पाँच लाख से ज़्यादा प्रजातियां पाई जाती हैं, ठीक है, more than five lakh of species, संसार में पेड़ पौधों की कुल कितनी प्रजातियां पाई जाती हैं? तो संसार में पेड़ पौधों की पाँच लाख से ज़्यादा प्रजातियां पाई जाती हैं। और संसार में जो जीव जंतु हैं, संसार में जीव जंतुओं की बीस लाख से ज़्यादा प्रजातियां पाई जाती हैं, ठीक है, more than twenty lakh of species. तो संसार में पेड़ पौधों की पाँच लाख से ज़्यादा प्रजातियां हैं और संसार में जीव जंतुओं की बीस लाख से ज़्यादा प्रजातियां पाई जाती हैं, ठीक है। उसके बाद में अगला पॉइंट बनेगा, जैसे हमने इसके बारे में स्टडी किया था, सजीवों का अध्ययन कहलाता है Biology, और फादर ऑफ Biology, जीव विज्ञान का जनक किसको कहा जाता है? तो ये हमने पढ़ा था अरस्तु, अरस्तु यानी एरिस्टोटल, ठीक है। तो जीव विज्ञान का जनक अरस्तु को कहा जाता है। सेम इसी तरीके से जैसे हमने पढ़ा सजीवों का अध्ययन Biology कहलाता है और फादर ऑफ Biology यानी जीव विज्ञान का जनक किसको कहा जाता है? तो ये कहा जाता है अरस्तु को, ठीक है। सेम इसी तरीके से पेड़ पौधों का अध्ययन हम करते हैं वनस्पति विज्ञान में यानी बोटनी के अंदर। सेम यहाँ पर हम पढ़ेंगे, ये जो वनस्पति विज्ञान है, वनस्पति विज्ञान का जनक किसको कहा जाता है यानी फादर ऑफ बोटनी, तो वनस्पति विज्ञान का जनक कहा जाता है थियोफ्रेस्टस, थियोफ्रेस्टस, ठीक है। वनस्पति विज्ञान का जनक किसको कहा जाता है? थियोफ्रेस्टस को कहा जाता है। लेकिन एक पॉइंट थोड़ा ध्यान में रखना, इस तरीके के दो क्वेश्चन पुट होते हैं। एक तो नॉर्मली क्वेश्चन पुट होता है भी वनस्पति विज्ञान का जनक कौन है, वनस्पति विज्ञान का जनक कौन है, तो, तो हम उस टाइम पर आंसर देंगे थियोफ्रेस्टस। एक क्वेश्चन पुट होता है आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक, फादर ऑफ मॉडर्न बोटनी, ठीक है। आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक किसको कहा जाता है? उस कंडीशन में हमारा आंसर रहेगा बोहिन, ठीक है। बोहिन नाम का वैज्ञानिक था जिसको आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक कहा जाता है, ठीक है। तो नॉर्मली वनस्पति विज्ञान का जनक है थियोफ्रेस्टस, लेकिन अगर क्वेश्चन पुट होता है आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक किसको कहा जाता है, तो ये कहा जाता है बोहिन को, ठीक है। सेम यहाँ पर जो जूलॉजी है, जंतु विज्ञान, जंतु विज्ञान का जनक कहा जाता है अरस्तु को। अरस्तु जैसे हमने पहले भी पढ़ा था, एरिस्टोटल, ठीक है। जूलॉजी यानी फादर ऑफ जूलॉजी यानी जंतु विज्ञान का जनक किसको कहा जाता है, तो जंतु विज्ञान का जनक कहा जाता है अरस्तु को। और सेम यहाँ पर अगर क्वेश्चन पुट होता है आधुनिक जंतु विज्ञान यानी मॉडर्न जूलॉजी, आधुनिक जंतु विज्ञान का जनक किसको कहा जाता है, तो ये कहा जाता है कार्ल लीनियस, ठीक है। कार्ल लीनियस नाम का वैज्ञानिक था जिसको फादर ऑफ मॉडर्न जूलॉजी कहते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा पांच मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ से आपको क्या क्या ध्यान में रखना है। सबसे पहले हमने पढ़ा ये जो Biology है, इस Biology को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया। एक पार्ट में हम पढ़ते हैं संसार के सभी पेड़ पौधों के बारे में और एक पार्ट में हम पढ़ते हैं संसार के सभी जीव जंतुओं के बारे में।
संसार के सभी पेड़ पौधों का अध्ययन तो हम करेंगे वनस्पति विज्ञान में यानी बोटनी में, और संसार के सभी जीव जंतुओं का अध्ययन करेंगे जंतु विज्ञान में यानी जूलॉजी के अंदर, ठीक है। उसके बाद में पॉइंट ये ध्यान में रखना था, संसार में पेड़ पौधों की कुल कितनी प्रजातियां पाई जाती हैं? तो संसार में पेड़ पौधों की कुल पाँच लाख से ज़्यादा प्रजातियां पाई जाती हैं, more than five lakh of species. और संसार में जीव जंतुओं की कुल कितनी प्रजातियां पाई जाती हैं? तो संसार में जीव जंतुओं की बीस लाख से ज़्यादा प्रजातियां पाई जाती हैं, ठीक है। उसके बाद में पांच जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, Biology का पिता यानी फादर ऑफ Biology किसको कहा जाता है? तो अरस्तु को कहा जाता है। वनस्पति विज्ञान का जनक किसको कहा जाता है? थियोफ्रेस्टस को कहा जाता है। आधुनिक वनस्पति विज्ञान यानी मॉडर्न बॉटनी, आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक किसको कहा जाता है? तो बोहिन को कहा जाता है। सेम जंतु विज्ञान यानी जूलॉजी का जनक किसको कहा जाता है? अरस्तु को। और आधुनिक जंतु विज्ञान यानी मॉडर्न जूलॉजी का जनक किसको कहा जाता है? तो कार्ल लीनियस को, ठीक है। ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है। Biology क्या है, कितने पार्ट में इसको डिवाइड करके पढ़ेंगे और कौन कौन से वैज्ञानिक थे जिनका सबसे ज़्यादा इसमें कंट्रीब्यूशन था, किसको किसका जनक कहा जाएगा, पेड़ पौधों की कितनी प्रजातियां पाई जाती हैं और जीव जंतुओं की कितनी प्रजातियां पाई जाती हैं, ठीक है। उसके बाद में हम देखेंगे, जैसे हमने थोड़ी देर पहले एक नाम पढ़ा है कार्ल लीनियस, कार्ल लीनियस, इसके बारे में हमने अभी पढ़ा है, इसको आधुनिक जंतु विज्ञान का जनक कहा जाता है, ठीक है। आधुनिक जंतु विज्ञान का जनक, आधुनिक जंतु विज्ञान का जनक कहा जाता है, यानी father of modern zoology, father of modern zoology कहा जाता है, ठीक है, कार्ल लीनियस। इसके बारे में एक दो और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं, जैसे मान लीजिएगा मनुष्य, जो मनुष्य है यानी ह्यूमन बीइंग, मनुष्य का वैज्ञानिक नाम हम लिखते हैं होमोसेपियंस, होमो सेपियंस, ठीक है। सेम इस तरीके से जैसे मोर है, मोर, मोर का वैज्ञानिक नाम लिखते हैं हम पावो क्रिस्टेटस। सेम इस तरीके से जैसे चीता है, इसका हम वैज्ञानिक नाम लिखते हैं पैंथेरा टिग्रिस, ठीक है। जैसे कोई पौधा ले लिया, सपोज कीजिएगा मटर ले लिया हमने, मटर का वैज्ञानिक नाम हम लिखते हैं पाइजम सैटिवम, ठीक है। ये वैज्ञानिक नाम है यानी साइंटिफिक नेम है अलग अलग लिविंग के, ठीक है। देखिएगा मनुष्य का वैज्ञानिक नाम होमोसेपियंस, मोर का वैज्ञानिक नाम पावो क्रिस्टेटस, चीते का यानी टाइगर का वैज्ञानिक नाम होता है पैंथेरा टिग्रिस, और मटर का जो पौधा है मटर का वैज्ञानिक नाम होता है पाइजम सैटिवम। यहाँ पर एक बात ध्यान में रखनी है, सबसे पहले ये जो वैज्ञानिक नाम हम जो लिख रहे हैं, ठीक है, जो साइंटिफिक नेम हम जो लिख रहे हैं, ये जो सिस्टम है ये सबसे पहले किस वैज्ञानिक के द्वारा शुरू किया गया था? तो ये शुरू किया था लीनियस ने, ठीक है। यानी जो वैज्ञानिक नाम आजकल जो हम जिन चीज़ों के लिखते हैं, जो साइंटिफिक नेम हम लिखते हैं, ये जो वैज्ञानिक नाम लिखने की जो सिस्टम है ये किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो ये शुरू किया गया था कार्ल लीनियस के द्वारा, ठीक है। दूसरा इंपॉर्टेंट बात क्या है, चाहे हम मनुष्य का वैज्ञानिक नाम लिखें, चाहे किसी भी पक्षी का वैज्ञानिक नाम लिखें, चाहे किसी भी पशु का वैज्ञानिक नाम लिखें, चाहे किसी भी पेड़ पौधे का वैज्ञानिक नाम लिखें, ठीक है, किसी भी चीज़ का अगर हम वैज्ञानिक नाम लिखेंगे तो लगभग कुल दो शब्दों का प्रयोग करते हैं, ठीक है। थोड़ा ध्यान में रखना, कोई ज़रूरी नहीं है दो ही शब्द आएंगे, लेकिन 99% केस के अंदर दो ही वर्ड यूज किए जाते हैं, ठीक है। एक्सेप्शन है जिसके अंदर तीन वर्ड भी यूज किए जाते हैं। तो दो शब्दों का, दो वर्ड का हम यूज कर रहे हैं। दो शब्दों का प्रयोग करके ये जो हम वैज्ञानिक नाम लिखते हैं, दो शब्दों का प्रयोग करके वैज्ञानिक नाम लिखने का जो सिस्टम है उसको हम बोलते हैं द्विनाम पद्धति, ठीक है। द्विनाम पद्धति यानी बायोनोमियल सिस्टम, ठीक है। द्विनाम पद्धति यानी बायोनोमियल सिस्टम। दो शब्दों का प्रयोग करते हुए किसी भी जीवित प्राणी का वैज्ञानिक नाम लिखने की पद्धति यानी लिखने का सिस्टम क्या कहलाता है? तो ये द्विनाम पद्धति कहलाएगी यानी बायोनोमियल सिस्टम कहलाएगा। और ये सिस्टम किसके द्वारा शुरू किया गया था? कार्ल लीनियस के द्वारा। तो यहाँ से एक क्वेश्चन और बनेगा, ये जो बायोनोमियल सिस्टम है द्विनाम पद्धति, ये किस वैज्ञानिक के द्वारा शुरू की गई थी? तो ये शुरू की थी कार्ल लीनियस ने। यानी द्विनाम पद्धति का जनक, फादर ऑफ बायोनोमियल सिस्टम, द्विनाम पद्धति का जनक भी किसको कहा जाता है? तो कार्ल लीनियस को कहा जाता है, ठीक है। तो द्विनाम कोई भी जीवित प्राणी का वैज्ञानिक नाम लिखेंगे तो कुल दो शब्दों का यूज करेंगे। दो शब्दों का प्रयोग करते हुए किसी भी जीवित प्राणी का वैज्ञानिक नाम लिखने की पद्धति कहलाती है द्विनाम पद्धति यानी बाइनोमियल सिस्टम। और द्विनाम पद्धति का जनक किसको कहा जाता है? तो ये कहा जाता है कार्ल लीनियस को, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है, ये जो दो वर्ड है इसके अंदर जो पहला वर्ड होता है जैसे होमो है, ये जो पहला वर्ड होता है ये तो प्रयोग किया जाता है वंश के लिए, वंश के लिए यानी जीन के लिए। और ये जो दूसरा शब्द होता है, जो दूसरा वर्ड है सेपियंस, ये प्रयोग किया जाता है जाति के लिए, यानी किस जाति का है, किस स्पीसीज का है, ठीक है। दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बिल्कुल मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है। द्विनाम पद्धति यानी हमने एक तो पढ़ लिया, किसी भी जीवित प्राणी का वैज्ञानिक नाम लिखेंगे तो कुल दो शब्दों का प्रयोग करेंगे। दो शब्दों का प्रयोग करते हुए वैज्ञानिक नाम लिखने का जो सिस्टम है वो बायोनोमियल सिस्टम यानी द्विनाम पद्धति कहलाता है। और इस द्विनाम पद्धति का जनक माना जाता है कार्ल लीनियस को, ठीक है। उसके बाद में द्विनाम पद्धति में यानी बाइनोमियल सिस्टम के अंदर जो दो वर्ड का यूज किया जाता है उसमें से जो पहला वर्ड होता है ये तो किसको शो करेगा, ये वंश को शो करेगा यानी जीन को शो करेगा, ठीक है। और जो दूसरा वर्ड होता है सेपियंस या कोई भी चीज़ का लगा लीजिएगा, दूसरा जो वर्ड होगा वो स्पेसिफाई करेगा जाति को यानी स्पीसीज को। यानी द्विनाम पद्धति में पहला शब्द प्रयोग होता है वंश के लिए और दूसरा शब्द किसके लिए प्रयोग किया जाता है, तो ये प्रयोग किया जाता है जाति के लिए, ठीक है। तो ये है द्विनाम पद्धति बाइनोमियल सिस्टम, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है। कार्ल लीनियस का जिक्र हमने पीछे किया था, तो अभी तक देखिएगा सबसे पहले Biology का जनक, फादर ऑफ Biology किसको कहा जाता है? अरस्तु को। वनस्पति विज्ञान का जनक यानी फादर ऑफ बोटनी किसको कहा जाता है? तो थियोफ्रेस्टस को। मॉडर्न बोटनी यानी आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक किसको कहा जाता है? तो बोहिन को। उसके बाद में जीव विज्ञान, सॉरी जंतु विज्ञान यानी जूलॉजी, जूलॉजी का जनक किसको कहा जाता है? अरस्तु को। और आधुनिक जंतु विज्ञान यानी मॉडर्न जूलॉजी, आधुनिक जंतु विज्ञान का जनक किसको कहा जाता है? लीनियस को। यहाँ पर द्विनाम पद्धति का जनक भी किसको कहा जाता है? तो लीनियस को, कार्ल लीनियस, ठीक है। उसके बाद में ये ध्यान में रखना है, कोई भी जीव होगा, कोई भी पेड़ पौधा होगा, कोई भी पशु पक्षी, कोई भी हो चाहे जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है, उसका वैज्ञानिक नाम लिखेंगे तो 99% केसेज के अंदर हम दो वर्ड का यूज करते हैं। दो शब्दों का प्रयोग करते हुए वैज्ञानिक नाम लिखने की पद्धति द्विनाम पद्धति कहलाती है। इस बाइनोमियल सिस्टम में यानी इस द्विनाम पद्धति में पहला जो शब्द होता है वो तो प्रयोग किया जाता है वंश के लिए, और जो दूसरा शब्द है ये प्रयोग किया जाता है जाति के लिए यानी स्पीशीज के लिए। क्लियर यहाँ तक? तो ये थोड़ा सा ध्यान में रखना था, बीच में चीज़ें बताई आपको कार्ल लीनियस के बारे में, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट, ठीक है। उसके बाद में देखिएगा, उसके बाद में हम देखेंगे एक हमने पढ़ा पिसन, ये जो हम Biology हम पढ़ रहे हैं, Biology यानी जो हम जीव विज्ञान पढ़ रहे हैं, इसमें हमने सबसे पहले एक बात कवर की थी भी जो Biology है, इस Biology में हम पढ़ते किसके बारे में, तो इसमें हम पढ़ते हैं सजीवों के बारे में यानी लिविंग के बारे में स्टडी करते हैं, ठीक है। सजीवों के बारे में स्टडी किया जाता है Biology के अंदर। अब पॉइंट ये बनता है भी ये जो सजीव होते हैं, सजीव बनता कैसे है, कैसे इसका निर्माण होता है। फॉर एग्जाम्पल आप मान लीजिएगा पूरा का पूरा कोई मकान है, मकान, ठीक है, पूरी कोई बिल्डिंग है, वो बिल्डिंग कैसे बनी होगी समझिएगा इसको नॉर्मल एग्जाम्पल के तौर पे। जैसे सबसे पहले क्या किया गया होगा, सबसे पहले मिट्टी इकट्ठी की गई होगी, मिट्टी इकट्ठी करके उसको गीला करके उसकी ईंट बनाई गई होगी, यानी मिट्टी से बनाई गई है ईंट, ईंट से फिर दीवार बनाई गई होगी, दीवार से फिर कमरा बनाया गया होगा, और कमरे से फिर पूरी की पूरी यानी अलग अलग कमरे आपस में ऐड करके पूरी बिल्डिंग बना दी गई, ठीक है। यानी छोटी छोटी चीज़ें आपस में जुड़ती जाती हैं और एक पूरी बड़ी चीज़ का निर्माण होता है, ठीक है। सेम यहाँ पर ये जो जीव होता है इसके बनने की प्रक्रिया भी कुछ इसी तरीके की होती है, छोटी छोटी चीज़ें आपस में जुड़ती जाएंगी और पूरा का पूरा जो जीव है वो डेवलप होता जाएगा, ठीक है। अब ये सजीव बनता कैसे वो समझिएगा। जैसे हमने पढ़ा अभी एग्जाम्पल के तौर पे भी जो मकान है उस मकान में सबसे छोटी चीज़ हमने मिट्टी को यूज़ किया है, ठीक है। सेम यहाँ पर जो जितने भी जीव जंतु या पेड़ पौधे हैं, जितने भी सजीव हैं, सजीवों के निर्माण की प्रक्रिया प्रारंभ होती है कोशिका से, ठीक है। कोशिका यानी सेल, कहने का मतलब क्या है, सजीव प्राणियों के अंदर सबसे छोटी इकाई कौन सी होती है, तो कोशिका, smallest unit of living organism. जीवित प्राणियों के शरीर में सबसे छोटी इकाई क्या होती है, तो ये कोशिका होती है, सेल, ठीक है। अब होता क्या है, ये कोशिकाएं आपस में जुड़ेंगी और कोशिकाएं आपस में जुड़ के निर्माण करेगी ऊतक का, ऊतक यानी टिश्यू बनेगा इनसे।
सेम यहाँ पर ये ऊतक आपस में जुड़ेंगे और ऊतक आपस में जुड़ के निर्माण करेंगे अंगों का, अंगों का यानी ऑर्गन बनाएंगे। ये अंग आपस में जुड़ के निर्माण करेंगे अंग तंत्र का, अंग तंत्र का यानी इनसे बनेगा ऑर्गन सिस्टम, और अंग तंत्र आपस में जुड़ के निर्माण करेंगे फिर जीव का, ठीक है, ऑर्गेनिज्म बनेगा। तो इस पैटर्न के अंदर जो जितने भी जीव जंतु होते हैं, जितने भी सजीव होते हैं, उनका निर्माण होता है, ठीक है। हमने पढ़ा ये जो सजीव है, सजीवों का निर्माण कैसे होता है। तो सजीवों का निर्माण प्रारंभ होगा कोशिका से, कोशिकाएं आपस में जुड़ के निर्माण करेगी ऊतक का, ऊतक आपस में जुड़ के निर्माण करेंगे अंग का, अंग से बनेगा अंग तंत्र और अंग तंत्र से बनेगा पूरा जीव, यानी सेल बनेगा। सबसे पहले सेल से जो निर्माण है वो स्टार्ट होगा, सेल से टिश्यू बनेगा, टिश्यू से ऑर्गन बनेगा, ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम बनेगा और ऑर्गन सिस्टम से पूरा ऑर्गेनिज्म यानी पूरी बॉडी बन जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा कुछ एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं। जैसे ये जो सजीव हैं, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है, सजीवों के शरीर में सबसे छोटी इकाई कौन सी होती है, ठीक है। तो सजीवों का निर्माण कहाँ से प्रारंभ होता है? कोशिका से, यानी सजीव प्राणियों में सबसे छोटी इकाई, smallest unit of living organism, ये होती है कोशिका यानी सेल, ठीक है। उसके बाद में कोशिकाएं जब आपस में जुड़ेगी तो निर्माण करेगी ऊतक का, टिश्यू का। यहाँ पर एक बात ध्यान में रखनी है, एक बार क्वेश्चन पुट हुआ था ये, ऊतक का निर्माण कैसे होता है? तो हमें इस बात का पता है ऊतक का निर्माण होता है कोशिका से, लेकिन ऑप्शन ऐसे दिए गए थे, ऊतक का निर्माण होता है, पहला दे दिया समान प्रकार की कोशिकाओं से यानी सिमिलर सेल से, दूसरा दे दिया था विभिन्न प्रकार की कोशिकाओं से यानी डिफरेंट सेल से, तीसरा चौथा अलग ऑप्शन थे। लेकिन हमें दो चीज़ों में ये देखना है, ऊतक का निर्माण समान प्रकार की कोशिकाओं से होगा या अलग-अलग प्रकार की कोशिकाओं से होगा। तो ध्यान में रखना, समान प्रकार की कोशिकाएं आपस में जुड़कर यानी सिमिलर सेल आपस में जुड़ेंगी, समान प्रकार की कोशिकाएं आपस में जुड़कर किसका निर्माण करेंगी? तो ये करेंगी ऊतक का। सेम यहाँ पर समान प्रकार के ऊतक आपस में जुड़ के निर्माण करेंगे अंग का। अब यहाँ पर चेंज होगा, अलग अलग अंगों से निर्माण होगा अंग तंत्र का, और अलग अलग अंग तंत्रों से किसका निर्माण होगा? जीव का। ये चीजें मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना है। तो कोई भी जीवित प्राणी है उसका निर्माण प्रारंभ हुआ कोशिका से, कोशिका से बना टिश्यू ऊतक, ऊतक से बना अंग यानी ऑर्गन, अंग से बना अंग तंत्र यानी ऑर्गन सिस्टम, और ऑर्गन सिस्टम से बना जीव यानी पूरा ऑर्गेनिज्म, ठीक है। दूसरा, समान प्रकार की कोशिकाएं आपस में जुड़ के ऊतक का निर्माण करती हैं, टिश्यू बनाएंगी। समान प्रकार के ऊतक आपस में जुड़ के अंग यानी ऑर्गन का निर्माण करेंगे। अलग अलग अंगों से बनेगा अंग तंत्र यानी ऑर्गन सिस्टम बनेगा, और अलग अलग अंग तंत्रों से किसका निर्माण होता है? तो जीव का निर्माण होता है, ऑर्गेनिज्म का निर्माण होता है, ठीक है। तो इसी ध्यान में रखनी है। आगे हम काफ़ी आगे लेक्चरों में हम स्टडी करेंगे, कोशिका के बारे में पूरा डीपली पढ़ेंगे, क्या होता है, कैसे होता है, कोशिका के अंदर क्या क्या चीज़ें होती हैं, कैसे बनती है, कितने प्रकार की होती हैं, सेम ऊतक, अंग, इन सभी चीज़ों के बारे में स्टडी करेंगे, ठीक है। उसके बाद में दूसरा एक बात थोड़ा ध्यान में रखना है, जैसे हमने पढ़ा था सजीव प्राणियों का अध्ययन बायोलॉजी, पेड़ पौधों का अध्ययन बोटनी यानी वनस्पति विज्ञान, जीव जंतुओं का अध्ययन जूलॉजी यानी जंतु विज्ञान, ठीक है। सेम इसी तरीके से जो कोशिकाएं होती हैं, कोशिकाओं का अध्ययन कहलाता है साइटोलॉजी। साइटोलॉजी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कोशिका का अध्ययन साइटोलॉजी। ऊतक जो है, ऊतक का अध्ययन कहलाता है हिस्टोलॉजी, ऊतक का अध्ययन कहलाएगा हिस्टोलॉजी। अंगों का अंग तंत्र का बेसिकली अंगों के बारे में अलग अलग पूछेंगे। अंगों में जैसे हड्डियों का अध्ययन, बोन बोन की स्टडी क्या कहलाएगी, मांसपेशियों का अध्ययन क्या कहलाएगा, दिल का अध्ययन क्या कहलाएगा, लीवर का अध्ययन क्या कहलाएगा, इस तरीके से अलग अलग मतलब पुट होते हैं। तो ये चीज़ें टॉपिक टू टॉपिक हम कवर करेंगे। उसके बाद में जीव के बारे में क्वेश्चन आता है, जीव का अध्ययन क्या कहलाता है, ठीक है। तो जीव का अध्ययन कहलाता है मॉर्फोलॉजी। मॉर्फोलॉजी या इसकी जगह फिजियोलॉजी वर्ड भी मिल सकता है अगर मॉर्फोलॉजी ना मिले, प्रेफर हम मॉर्फोलॉजी को करेंगे, मॉर्फोलॉजी या फिजियोलॉजी, ठीक है। तो जीव, कंप्लीट जीव का जो अध्ययन है <clears throat> वो कहलाएगा मॉर्फोलॉजी या फिजियोलॉजी, ठीक है। उनका जो इंटरनल स्टडी है उसको हम एनाटॉमी पढ़ते हैं, एनाटॉमी, ठीक है। जीवित प्राणियों का जो आंतरिक अध्ययन है वो कहलाता है एनाटॉमी। तो ये थोड़ी सी ध्यान में रखना। कोशिका का अध्ययन यानी स्टडी ऑफ सेल कहलाएगा साइटोलॉजी, ऊतक का अध्ययन यानी स्टडी ऑफ टिश्यू कहलाएगा हिस्टोलॉजी, जीवित प्राणियों का अध्ययन कहलाएगा मॉर्फोलॉजी या फिजियोलॉजी, और जीवित प्राणियों का जो आंतरिक अध्ययन है वो क्या कहलाएगा, तो वो कहलाएगा एनाटॉमी, ठीक है। तो ये हमने पढ़ा, सबसे पहले हमने पढ़ा था साइंस के बारे में, साइंस एक्चुअल में क्या चीज़ है, फुल फॉर्म क्या होती है। दूसरा हमने पढ़ा साइंस की कुल तीन ब्रांचें होती है, किस ब्रांच में हम किसके बारे में स्टडी करते हैं। उसके बाद में हमने पढ़ा था सजीवों के बारे में, लिविंग ऑर्गेनिज्म के बारे में। बायोलॉजी को हमने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया था, पेड़ पौधों में और जीव जंतुओं में, बोटनी के अंदर और जूलॉजी के अंदर। उनके जनक कौन है, बाइनोमियल सिस्टम द्विनाम पद्धति किसके द्वारा शुरू की गई थी, वैज्ञानिक नाम कैसे लिखे जाते हैं, पहला वर्ड किसके लिए यूज होता है, दूसरा वर्ड किसके लिए यूज होता है, ठीक है। उसके बाद में हमने पढ़ा था ये जितने भी सजीव प्राणी हैं, जैसे पेड़ पौधा हो चाहे जीव जंतु हो, उनका निर्माण कैसे होता है, कैसे बनते हैं, उनके निर्माण की प्रक्रिया कैसी होती है। उसके बाद में हमने पढ़ा इन सभी का जो स्टडी है वो क्या कहलाता है, कोशिका का अध्ययन क्या कहलाएगा, ऊतक का अध्ययन क्या कहलाएगा, शरीर का बाहरी अध्ययन क्या कहलाएगा, आंतरिक अध्ययन क्या कहलाएगा, ठीक है। उसके बाद में देखिएगा, उसके बाद में ये जो हमने पढ़ा था जितने भी सजीव प्राणी हैं उनके अंदर सबसे छोटी इकाई क्या होती है, कोशिका। Smallest unit of living organism कौन सी होती है, तो ये होती है कोशिका यानी सेल होती है, ठीक है। <clears throat> जीवित प्राणियों के शरीर में सबसे छोटी इकाई होती है कोशिका यानी सेल। इसके अंदर अब कई पॉइंट आएंगे। इसमें हमने एक बात पढ़ ली थी, कोशिका का अध्ययन क्या कहलाता है, तो साइटोलॉजी।
कोशिका का अध्ययन क्या कहलाता है? साइटोलॉजी। अब यहाँ पर एक पॉइंट ध्यान में रखना है, जैसे हमने पढ़ा था जीवों का अध्ययन क्या कहलाता है? Biology. और फादर ऑफ Biology कौन था? तो था ये अरस्तु। सेम यहाँ पर कोशिका का अध्ययन क्या कहलाता है? तो ये साइटोलॉजी कहलाएगा। और फादर ऑफ साइलो सॉरी साइटोलॉजी, साइटोलॉजी नहीं कोशिका विज्ञान होता है ये, कोशिका विज्ञान। हिंदी में ऑप्शन मिलते नहीं है, इंग्लिश के अंदर ध्यान रखना कंपलसरी है ये। कोशिका विज्ञान का जनक यानी फादर ऑफ साइटोलॉजी, कोशिका विज्ञान का जनक किसको कहा जाता है? तो ये कहा जाता है रॉबर्ट हुक को। ठीक है, पेड़ की छाल के अंदर यानी कारक के अंदर इसने सबसे पहले कोशिका देखी थी और मृत कोशिका इसने सबसे पहले देखी थी। ठीक है, तो ध्यान में रखना कोशिका का अध्ययन साइटोलॉजी कहलाता है और ये कोशिका किसी भी जीवित प्राणी के शरीर में सबसे छोटी यूनिट होती है, सबसे छोटी इकाई होती है। ठीक है, कोशिका का अध्ययन कहलाता है साइटोलॉजी यानी कोशिका विज्ञान। कोशिका विज्ञान यानी साइटोलॉजी का जनक किसको कहा जाता है? तो रॉबर्ट हुक को कहा जाता है। किसी पेड़ की छाल के अंदर यानी प्लांट की कारक थी उसके अंदर इसने सबसे पहले सेल देखी थी और ये डेड सेल इसने देखी थी। ठीक है, उसके बाद में पॉइंट आता है कोशिका का हमने पढ़ लिया, कोशिका का अध्ययन क्या कहलाएगा, इसका जनक कौन कहलाता है, सबसे पहले कोशिका किसने देखी थी और किसके अंदर देखी थी। ठीक है, उसके बाद में कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं, चार मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे पहला क्वेश्चन है, संसार के अंदर जितनी भी जीवित चीजें हैं सभी का निर्माण कोशिका से होता है। अब जीवों के शरीर के हिसाब से कोशिकाओं का साइज भी अलग अलग होता है, किसी के अंदर कोशिका छोटी मिलेगी किसी ऑर्गन में, किसी के अंदर कोशिका बड़ी मिलेगी। अब पॉइंट ये होता है कोशिकाएं अलग अलग साइज की होती हैं। संसार के अंदर जो सबसे बड़ी कोशिका है, लार्जेस्ट सेल, वो कौन सी है? ठीक है, तो संसार के अंदर सबसे बड़ी कोशिका ध्यान में रखना है, लार्जेस्ट सेल। तो संसार के अंदर सबसे बड़ी कोशिका होती है शुतुरमुर्ग के अंडे की, शुतुरमुर्ग के अंडे की। ठीक है, यानी एग ऑफ ऑस्ट्रिच। यानी संसार की सबसे बड़ी कोशिका किसके अंदर पाई जाती है? तो शुतुरमुर्ग का जो अंडा है, एग ऑफ ऑस्ट्रिच, शुतुरमुर्ग के अंडे में संसार की सबसे बड़ी कोशिका पाई जाती है। ठीक है, शुतुरमुर्ग के अंडे में, एग ऑफ ऑस्ट्रिच में। अगर पूछा जाए संसार के अंदर सबसे छोटी कोशिका किसके अंदर होती है, सबसे छोटी कोशिका यानी स्मॉलेस्ट सेल, सबसे छोटी कोशिका किसमें पाई जाती है? तो एक जीव होता है माइकोप्लाज्मा, माइकोप्लाज्मा गैलेप्सिकम। ठीक है, माइकोप्लाज्मा गैलेप्सिकम के अंदर संसार की सबसे छोटी कोशिका पाई जाती है। ठीक है, तो दो चीजें मोस्ट इंपॉर्टेंट है। संसार की सबसे बड़ी कोशिका पाई जाती है शुतुरमुर्ग के अंडे में, एग ऑफ ऑस्ट्रिच के अंदर, और संसार की सबसे छोटी कोशिका होती है माइकोप्लाज्मा गैलेप्सिकम के अंदर। ठीक है, यहीं पर दो चीजें और इंपॉर्टेंट आती हैं। जैसे हमने पढ़ लिया संसार के अंदर सबसे बड़ी कोशिका होती है शुतुरमुर्ग के अंडे में।
हमारे शरीर के अंदर भी कोशिकाएं होती हैं। हमारे शरीर के अंदर जितने भी अंग हैं उनका निर्माण भी कोशिका से प्रारंभ होता है। अंगों के हिसाब से कोशिकाओं का साइज भी अलग अलग रहेगा। अब हमारे शरीर के अंदर, हमारे शरीर में, यानी अब हम जिक्र कर रहे हैं मानव शरीर का, मानव शरीर ह्यूमन बॉडी, मानव शरीर में सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होती है? तो मानव शरीर में सबसे बड़ी कोशिका होती है तंत्रिका कोशिका। तंत्रिका कोशिका यानी न्यूरॉन। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान में और रखना, ये मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका भी होती है और मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका भी यही होती है, ठीक है। Largest and longest cell of human body, मानव शरीर की सबसे बड़ी और सबसे लंबी कोशिका कौन सी होती है? तो ये तंत्रिका कोशिका होती है, न्यूरॉन होता है, ठीक है। जिससे हमारा नर्वस सिस्टम का निर्माण शुरू होता है तंत्रिका कोशिका से, पूरी बॉडी की कंट्रोलिंग जो करता है नर्वस सिस्टम यानी तंत्रिका तंत्र। तंत्रिका तंत्र का निर्माण तंत्रिका कोशिका से प्रारंभ होता है और ये तंत्रिका कोशिका मानव शरीर की सबसे बड़ी और मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका होती है, ठीक है। दूसरा, हमने पढ़ा पूरे संसार में सबसे बड़ी कोशिका किसकी है? शुतुरमुर्ग के अंडे की। और मानव शरीर में सबसे बड़ी कोशिका किसमें है? तो तंत्रिका कोशिका मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका है जो तंत्रिका तंत्र के अंदर पाई जाती है। दूसरा, पूरे संसार में सबसे छोटी कोशिका किसमें पाई जाती है? माइकोप्लाज्मा में। सेम यहाँ पर हमारे शरीर में सबसे छोटी कोशिका पाई जाती है खून के अंदर, और हमारे खून में जो सबसे छोटी कोशिका पाई जाती है उसका नाम होता है आरबीसी। आरबीसी यानी रेड ब्लड सेल्स, लाल रक्त कणिकाएं या लाल रक्त कोशिकाएं, एक ही बात है। तो ये चारों चीज़ें मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कोशिका का हमने थोड़ा ब्रीफ आइडिया लिया है, पूरा डिटेल में इसको आगे लेक्चर में हम स्टडी करेंगे। तो <clears throat> कोशिका में हमने पढ़ा कोई भी जीवित प्राणी है उसके निर्माण की प्रक्रिया कोशिका से प्रारंभ होती है। कोशिका का अध्ययन यानी cell of study of cells, कोशिका का अध्ययन कहलाता है साइटोलॉजी यानी कोशिका विज्ञान। कोशिका विज्ञान का जनक कहते हैं रॉबर्ट हुक को, यानी जिसने सबसे पहले कोशिका देखी थी, और सबसे पहले कोशिका देखी थी इसने पेड़ की छाल के अंदर, ठीक है। पेड़ का जो सबसे बाहरी पोर्शन होता है, जो जिसको हम छाल बोलते हैं नॉर्मली, उसके अंदर उसने सबसे पहले कोशिका देखी थी और इसने डेड कोशिका यानी डेड सेल देखी थी, मृत कोशिका देखी थी। उसके बाद में संसार के अंदर सबसे बड़ी कोशिका किसमें पाई जाती है? तो ये पाई जाती है शुतुरमुर्ग के अंडे में। संसार में सबसे छोटी कोशिका किसमें पाई जाती है? तो माइकोप्लाज्मा गैलेप्सिकम में। मानव शरीर में सबसे बड़ी कोशिका कहाँ पर होती है? तो तंत्रिका तंत्र में होती है, तंत्रिका कोशिका न्यूरॉन, मानव शरीर की सबसे बड़ी और सबसे लंबी कोशिका। और मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका कहाँ पर पाई जाती है? तो हमारे ब्लड में होती है। और जो आरबीसी है वो हमारे शरीर की सबसे छोटी सेल होती है, सबसे छोटी कोशिका होती है, ठीक है। तो ये कोशिका के बारे में। तो आज का लेक्चर हम इतना ही पढ़ेंगे। Biology का पूरा बेसिक कवर किया भी कैसे है, कैसे बनते हैं, कौन सी चीज़ जीवित प्राणियों को बनाने का निर्माण करती है, ठीक है। <clears throat> एक बार थोड़ा सा बैकअप देखिएगा इसका भी, हमने क्या पढ़ा था आज पूरे लेक्चर में। तो सबसे पहले हमने पढ़ा था साइंस को पढ़ना शुरू किया था। बेसिकली हम Biology को पूरा कवर करेंगे। साइंस के अंदर हमने सबसे पहले पढ़ा था भी साइंस का फुल फॉर्म क्या होता है। तो साइंस में हमने पढ़ा था साइंस का full form systematic and comprehensive investigation and exploration of nature's cause and its effect, ठीक है। साइंस के बाद में हमने पढ़ा साइंस की कुल तीन ब्रांचें थी, फिजिक्स, केमिस्ट्री और Biology. फिजिक्स में हम संसार की सभी इंस्ट्रूमेंट के बारे में, जितने भी मशीनरी वगैरह है या कोई भी ऐसी चीज़ है जिसको देख ना सके या जिसको पकड़ ना सके, उसको हम फिजिक्स में स्टडी करते हैं, भौतिक विज्ञान में। संसार के अंदर जितने भी केमिकल्स हैं उनको हम केमिस्ट्री के अंदर स्टडी करते हैं। संसार के अंदर जितने भी जीवित प्राणी हैं, चाहे वो पेड़ पौधा हो चाहे वो जीव जंतु, उसको हम Biology के अंदर स्टडी करते हैं। उसके बाद में हमने पढ़ा जो सजीव हैं Biology के बारे में। Biology शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया था लेमार्क ने और ट्रेविरेनस ने। 1801 में इस शब्द का प्रयोग सबसे पहले इन दोनों वैज्ञानिकों ने किया था, लेमार्क ने और ट्रेविरेनस ने। उसके बाद में Biology का जनक किसको कहा जाता है, तो फादर ऑफ Biology अरस्तु पढ़ा हमने। उसके बाद में हमने Biology की कुल दो ब्रांचें बनाई, जिसमें हमने एक में पेड़ पौधों के बारे में पढ़ते हैं और दूसरे में हम पढ़ते हैं जीव जंतुओं के बारे में, ठीक है। उसके अंदर हम पढ़ते हैं फिर भी जैसे जो पेड़ पौधे हैं, पेड़ पौधों का अध्ययन करते हैं बॉटनी के अंदर वनस्पति विज्ञान में, और वनस्पति विज्ञान का जनक कहा जाता है थियोफ्रेस्टस को, लेकिन आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक है बोहिन। सेम यहाँ पर जीव जंतुओं का अध्ययन जूलॉजी में करते हैं, जंतु विज्ञान में, और जंतु विज्ञान का जनक कहा जाता है अरस्तु को, लेकिन आधुनिक जंतु विज्ञान का जनक कहा जाता है कार्ल लीनियस को। उसके बाद में पेड़ पौधों की संसार में संसार में कुल कितनी प्रजातियां पाई जाती हैं, तो पेड़ पौधों की संसार में कुल सॉरी पाँच लाख से ज़्यादा प्रजातियां पाई जाती हैं और जीव जंतुओं की संसार में कुल बीस लाख से ज़्यादा प्रजातियां पाई जाती हैं। उसके बाद में हमने स्टडी किया था ये जो जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है उनका निर्माण कैसे होता है, ठीक है। उससे पहले हमने कार्ल लीनियस के बारे में स्टडी किया था जरूर। कोई भी जीव का वैज्ञानिक नाम लिखेंगे तो कुल दो शब्दों का यूज करेंगे, लगभग दो शब्दों का यूज करके वैज्ञानिक नाम लिखने की पद्धति कहलाती है द्विनाम पद्धति, बाइनोमियल सिस्टम। और द्विनाम पद्धति का जनक किसको कहा जाता है, तो द्विनाम पद्धति का जनक कहा जाता है लीनियस को, कार्ल लीनियस। ये जो वैज्ञानिक नाम लिखने हैं ये इसी वैज्ञानिक के द्वारा शुरू किए गए थे। इन जो दो वर्ड हम यूज करते हैं वैज्ञानिक नाम के अंदर, इसमें से जो पहला वर्ड होता है ये तो शो करेगा वंश को यानी जीन को शो करेगा, और जो दूसरा वर्ड होता है पीछे वाला वो बताएगा हमें जाति के बारे में यानी स्पीसीज के बारे में। यानी द्विनाम पद्धति में पहला शब्द वंश के लिए यानी जीन के लिए प्रयोग किया जाता है, और द्विनाम पद्धति में दूसरा शब्द जाति के लिए यानी स्पीसीज के लिए प्रयोग किया जाता है, ठीक है। उसके बाद में हमने पढ़ा ये जो Biology है इसके अंदर हम सजीवों का अध्ययन करते हैं। सजीवों का निर्माण कैसे होता है, तो सजीवों का निर्माण हमने पढ़ा था कोशिकाओं से सजीवों का निर्माण प्रारंभ होता है। समान प्रकार की कोशिकाएं आपस में जुड़ के ऊतक बनाती हैं, टिश्यू बनाएगी। समान प्रकार के ऊतक आपस में जुड़ के अंग बनाएगा, ऑर्गन बनेगा। अलग अलग अंगों से अंग तंत्र बनेगा, ऑर्गन सिस्टम बनेगा, और अलग अलग अंग तंत्रों से पूरा बॉडी बनेगा, पूरा जीव बनेगा, ठीक है। उसके बाद में हमने इस कोशिका को थोड़ा स्टडी किया था।
एक हम जैसे पढ़ा था कोशिका का जो अध्ययन है वो तो साइटोलॉजी कहलाएगा, ऊतक का जो अध्ययन है वो हिस्टोलॉजी कहलाएगा, शरीर का जो बाहरी अध्ययन है वो मॉर्फोलॉजी या फिजियोलॉजी, और जो आंतरिक अध्ययन है उसको हम एनाटॉमी बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद में कोशिका के बारे में पढ़ा था, कोई भी जीवित प्राणी होता है उस जीवित प्राणी के अंदर सबसे छोटी इकाई कोशिका होती है। कोशिका का अध्ययन साइटोलॉजी कहलाएगा, कोशिका विज्ञान कहलाएगा। और फादर ऑफ साइटोलॉजी यानी कोशिका विज्ञान का जनक किसको कहा जाता है, तो कोशिका विज्ञान का जनक कहा जाता है रॉबर्ट हुक को। और इस रॉबर्ट हुक ने सबसे पहले कोशिका देखी थी एक पेड़ की छाल में, और ये जो कोशिका देखी थी ये मृत कोशिका थी, डेड सेल थी, ठीक है। उसके बाद में हमने पढ़ा ये जो कोशिकाएं होती हैं संसार में सबसे बड़ी कोशिका किस में पाई जाती है, तो शुतुरमुर्ग के अंडे में यानी एग ऑफ ऑस्ट्रिच के अंदर संसार की सबसे बड़ी कोशिका पाई जाती है। संसार की सबसे छोटी कोशिका पाई जाती है माइकोप्लाज्मा गैलेप्सिकम के अंदर। मानव शरीर में सबसे बड़ी कोशिका होती है तंत्रिका तंत्र में, तंत्रिका कोशिका यानी न्यूरॉन होता है। मानव शरीर की सबसे बड़ी और सबसे लंबी कोशिका तंत्रिका कोशिका यानी न्यूरॉन। और मानव शरीर में सबसे छोटी कोशिका ब्लड के अंदर पाई जाती है जो आरबीसी, ठीक है। तो मानव शरीर में सबसे बड़ी या सबसे लंबी कोशिका न्यूरॉन होता है और मानव शरीर में सबसे छोटी कोशिका हमारे ब्लड के अंदर होती है आरबीसी, ठीक है। तो ये हमने Biology का पूरा ब्रीफ आइडिया लिया है, Biology के अंदर क्या होता है, Biology में हम किसके बारे में स्टडी करते हैं, जिन भी चीज़ों के बारे में, सजीव चीज़ों के बारे में स्टडी करेंगे उनका निर्माण कैसे होता है, कौन सी यूनिट है जो उनका निर्माण स्टार्ट करेगी और कैसे उसका निर्माण कंप्लीट होता है, और उसके बाद में जिस भी जो स्मॉलेस्ट यूनिट है जो कोशिका है उस कोशिका के बारे में हमने बेसिक कवर किया है, ठीक है। तो ये लेक्चर इतना है, बाकी जो आगे हम अलग-अलग पोर्शन में स्टार्ट करते जाएंगे, अलग-अलग टॉपिक पढ़ते जाएंगे, वो सारे नेक्स्ट लेक्चर में करते जाएंगे, ठीक है। आज का ये लेक्चर इतना है, थैंक यू।